आज हम आपके लिए लेकर आए हैं rasili Bundi की रेसिपी जो बिल्कुल सॉफ्ट और रस भरी बनकर रेडी होता है और इसे बनाना बहुत आसान है। फ्रेंड्स, रेसिपी शुरू करने से पहले आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को हिट करें।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं प्रियंका और Priyanka's masala zone में आपका बहुत बहुत स्वागत है। चलिए रेसिपी शुरू करते हैं।
rasili Bundi बनाने के लिए हमें सबसे पहले चाशनी बनानी होगी। तो यहाँ हमने एक बर्तन लिया है, इस बर्तन में हम डालेंगे डेढ़ कप चीनी। तो यहाँ सबसे पहले हम एक कप चीनी डालेंगे, उसके बाद आधा कप और ऐड करेंगे और इसमें हमें ऐड करना है दो कप पानी। तो यहाँ मैंने दो कप पानी इसमें ऐड कर दिया है। इसमें हमें एक तार दो तार की चाशनी नहीं बनानी है, बस हल्की चिपचिपी चाशनी बनाकर रेडी करना है। तो चलिए गैस पर अब हम इसे चढ़ा लेते हैं। तो यहाँ फ्लेम को मैंने मीडियम कर रखा है और जब आप चीनी डालते हैं ना बर्तन में और पानी डालते हैं तो इसे इस तरह से मिक्स कर लीजिए, नहीं तो क्या होता है कि गैस ऑन है और चीनी नीचे तले में बैठ जाता है। इसलिए जब भी आप चाशनी बनाएं तो चीनी डालते हैं तो उसे मिक्स कर लीजिए। यहाँ हमारा देखिए चाशनी में बॉयल आ रहा है। Bundi के टेस्ट को बढ़ाने के लिए हमने यहाँ यूज किया है आधा चम्मच दरदरा कूटा हुआ इलायची पाउडर। इससे इस Bundi में टेस्ट बढ़िया आता है। उसके बाद हमें यूज करना है थोड़ा सा food colour का। तो यहाँ मैं पिंच भर ऑरेंज food colour का यूज कर रही हूँ क्योंकि हलवाई लोग भी food colour का यूज करते हैं। इससे Bundi देखने में अच्छा लगता है, इसलिए इसका यूज कर रही हूँ। ये टोटली ऑप्शनल है, आप अपने लिए बना रहे हैं तो नहीं भी यूज कर सकते हैं। उसके बाद हम इसे मिक्स करेंगे और गैस ऑफ करके साइड में रखेंगे। अभी हमें Bundi बनाना है तो उसके लिए हमें बैटर तैयार करना होगा। तो यहाँ मैंने यूज किया है दो कप besan का। तो सबसे पहले हम बोल में एक कप besan डालेंगे, फिर दूसरा कप डालेंगे। और besan जब भी यूज कीजिए तो छान कर यूज कीजिए। तो यहाँ मैंने दूसरा कप भी besan डाल दिया है। अब हम इसमें डालेंगे पानी और इसका बैटर तैयार कर लेंगे। तो इसका जो बैटर बनता है ना तो ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए और ना तो ज़्यादा पतला होना चाहिए। तो चलिए इसे हमने इस तरह से मिक्स कर लिया है। मिक्स करने के लिए आप विस्कर का यूज कर सकते हैं या फिर इस तरह से चम्मच का यूज कर सकते हैं। तो यहाँ मैं विस्कर का यूज करूंगी क्योंकि इसमें लम्स नहीं होना चाहिए, बिल्कुल स्मूथ सा बैटर बनकर रेडी होना चाहिए। तो यहाँ एक ही डायरेक्शन में हम इसे मिक्स करेंगे और आप देखेंगे कि इसका जो बैटर है ना बिल्कुल वो फ्लफी टाइप का हो जाता है, क्योंकि इसमें हम कोई इनो सोडा वगैरह का यूज नहीं करेंगे और हमारा Bundi ना बहुत ही फुला फुला बिल्कुल सॉफ्ट सा बनकर रेडी होता है।
तो इसका यही एक रीजन है कि आप एक ही डायरेक्शन में इसको मिक्स कीजिए। मिक्स करने के लिए आपको 10 मिनट लग सकता है, तभी आपका Bundi जो है बिल्कुल सॉफ्ट और फुला फुला बनकर रेडी होगा। तो आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, कुछ इसी तरह से रनिंग कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। तो आप जब चम्मच पे इसे इस तरह से देखिएगा तो इस पे एक कोटिंग सी आ जाएगी। तो बस इसी तरह का कंसिस्टेंसी आपको रखना है। तो चलिए हमारा बैटर रेडी हो गया है। अब हम इसे रेस्ट देंगे और आगे की तैयारी करेंगे। तो यहाँ Bundi को तलने के लिए हमने यहाँ लिया है एक कढ़ाई, उसमें डाल देंगे तेल और जब तेल गर्म हो जाएगा तभी आपको Bundi को डालना है। तो यहाँ फ्लेम को हमने मीडियम कर रखा है, मीडियम फ्लेम पे हम इसे बनाएंगे। बनाने के लिए हमने इस तरह का छन्नी का यूज किया है, जिसे आप पूरी पर, पूरी तलते हैं उसी तरह का ये छन्नी है जिसमें होल है। तो बस इस छन्नी को लेना है और हमें बैटर को थोड़ा इसके ऊपर डालना है और टैप टैप करते जाना है और हमें चारों तरफ टैप टैप करना है। केवल एक ही जगह टैप नहीं कीजिएगा, नहीं तो ये क्या होगा कि एक ही जगह ये गिरेगा और फिर ये इकट्ठा जम जाता है। इसलिए आपको चारों तरफ इसे इस तरह से टैप करना है ताकि गोल गोल Bundi बनकर रेडी हो सके। तो आप देख सकते हैं कि बहुत ही प्यारा गोल गोल Bundi इस तेल में इस तरह से बन रहा है। तो बस इसी तरह से आपको करते जाना है। इसे बनने में ज़्यादा समय नहीं लगता है, बहुत ही जल्दी ये बनकर रेडी हो जाता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ हमारा Bundi का कलर चेंज हो गया है। बस हम इसी स्टेज पे इसे निकाल लेंगे और बिल्कुल क्रिस्पी Bundi बनकर रेडी होता है। तो चलिए इसी तरह से हम निकाल लिए हैं। अब हम दूसरा बैच भी इसी तरह से तल लेंगे। तो फिर से हमने वही प्रोसेस किया है, थोड़ा थोड़ा हमें बैटर इस पे डालना है और टैप टैप करते जाना है और चारों तरफ देखिए हम इस तरह से छन्नी को घुमाते जाएंगे और टैप टैप करते जाएंगे। तो बहुत ही अच्छे से ये Bundi बनकर रेडी हो जाता है। ज़्यादा समय नहीं लगता है इसे बनने में फ्रेंड्स, और खाने में ये बहुत ही टेस्टी लगता है। तो बस इसी तरह से हम सारे Bundi को बनाकर रेडी कर लेंगे। हलवाई लोग इस Bundi को बनाने के लिए झाड़ा का यूज करते हैं तो बहुत अच्छे से Bundi बनकर रेडी हो जाता है, लेकिन हम इस छन्नी से भी बहुत अच्छे से देखिए Bundi बनकर रेडी हो गया है। तो इसी तरह से हमारा सारा Bundi बनकर रेडी हो गया है। ये बहुत ही क्रिस्पी बना है फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छा बना है। आप देख सकते हैं इसके दाने भी बिल्कुल खिले खिले हुए हैं, बिल्कुल मोती जैसे बनकर रेडी हुआ है और ये क्रिस्प भी। तो ये बहुत जल्दी बनकर रेडी हो जाता है। चलिए अब हम इसे चाशनी में डिप करेंगे।
अभी हम चाशनी को चेक कर लेते हैं। तो हमारी जो चाशनी है वो हल्की गर्म है, क्योंकि हमने Bundi बनाया तो उतनी देर में चाशनी जो है वो हल्की ठंडी हो गई है। अभी हम इसे गैस पे रखेंगे और इसे 10 मिनट के लिए और गर्म करेंगे। हमें यहाँ एक तार दो तार की चाशनी नहीं बनानी है। यदि रस वाली Bundi बनाते हैं तो उसके लिए हमें हल्की चिपचिपी चाशनी चाहिए। तो यहाँ देखिए मैं इसे चेक करती हूँ तो हल्का हाथों में चिपक रहा है। इसे हम गर्म होने देंगे और उसके बाद इसमें हम Bundi डालेंगे। तो इस तरह से देखिए, जब चेक कीजिएगा तो बिल्कुल हल्का हाथों में चिपकेगा, तो आप इसमें Bundi डाल दीजिए। तो अब हम Bundi इसमें डाल देते हैं और Bundi डालने के बाद हमें 5 से 7 मिनट के लिए और इसमें पकाना होगा ताकि Bundi में चाशनी अच्छे से मिक्स हो सके। तो यहाँ देखिए हमने Bundi को डाल दिया है। इसे हम अभी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और देख रहे हैं कि बहुत सारी चाशनी है, लेकिन आप जैसे जैसे इसे मिक्स कीजिएगा आप देखेंगे कि Bundi ने सारी चाशनी को ऑब्जर्व कर लिया है, सारी चाशनी को अच्छे से पी लिया है। तो यहाँ हम इसे कवर करके 5 मिनट के लिए और इसी तरह से रखेंगे। दूसरे साइड हमने एक तरह का पैन लिया है। इस पैन में हम डालेंगे थोड़ा सा घी, आधा चम्मच आप घी डाल दीजिए, क्योंकि हमने घी का यूज पहले नहीं किया है, छानने के लिए हमने तेल का यूज किया था। मैं यहाँ यूज कर रही हूँ कुछ ड्राई फ्रूट्स का, तो मैंने किशमिश का यूज किया है। इस घी में हम हल्का सा किशमिश को रोस्ट करेंगे, ज़्यादा रोस्ट नहीं करना है, बिल्कुल हल्का सा रोस्ट करना है। आप चाहें तो अपने मनपसंद के ड्राई फ्रूट्स का यूज कर सकते हैं। तो बस जब ये हल्का रोस्ट हो जाएगा तो हम Bundi में इसे मिक्स कर देंगे। ये टोटली ऑप्शनल है, आप चाहें तो केवल घी का यूज कर सकते हैं बिना ड्राई फ्रूट्स डाले। तो यहाँ मैं ड्राई फ्रूट्स का यूज कर रही हूँ, इससे थोड़ा टेस्ट बढ़िया आता है, बस इसलिए हम यूज कर रहे हैं। यहाँ देखिए हमारा किशमिश भी रोस्ट हो गया है। बस हम गैस को ऑफ करेंगे और इसे Bundi में डाल देंगे और Bundi में डालने के बाद हम इसे मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ मैं इसे मिक्स कर ली हूँ। अभी हमने गैस को भी ऑफ कर दिया है क्योंकि हमारा जो Bundi है वो अच्छे से इस चाशनी में डिप हो गया है। अब हम इसे आधे घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। तो चलिए आधा घंटा हो गया है, अब हम Bundi को चेक कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि Bundi ने सारे चाशनी को अच्छे से पी लिया है, मतलब कि सारे चाशनी जो है वो Bundi ने ऑब्जर्व कर लिया है, बिल्कुल चाशनी आपको नहीं दिख रही है। और हमारी जो Bundi है ना वो बिल्कुल अंदर से रस भरा, इसके अंदर आप देखेंगे ना बिल्कुल रस भरा हुआ रहेगा और ये Bundi बहुत सॉफ्ट बनकर रेडी हुआ है। तो है ना, बहुत ही आसान है इसे बनाना फ्रेंड्स। और मार्केट से जब आप इसे लाते हैं तो बहुत महंगा मिलता है। यदि आपको इस Bundi की जगह लड्डू बनाना है तो लड्डू बनाने के लिए आप 2 तार की चाशनी कीजिए और सेम प्रोसेस आपको करना है, केवल चाशनी थोड़ी सी गाढ़ी रखनी है।
तो चलिए अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। तो बढ़िया सा हमारा Bundi, बिल्कुल रस भरी हुई Bundi रेडी है, बिल्कुल सॉफ्ट है। इसे बच्चे बड़े सभी बहुत पसंद से खाते हैं फ्रेंड्स। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा। और मेरी रेसिपी आपको पसंद आए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। फ्रेंड्स, मैं यहाँ आपको एक दिखाती हूँ ये कितना अंदर से रस भरा हुआ है। बिल्कुल जब इसे हम दबा रहे हैं तो आप देख सकते हैं कि बिल्कुल अंदर से रस भरा हुआ है और ये बिल्कुल सॉफ्ट बनकर रेडी हुआ है। तो इस रेसिपी को आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए फ्रेंड्स। उम्मीद करती हूँ कि मेरी आज की रेसिपी आपको पसंद आएगी। और मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को हिट करें। फिर मिलेंगे किसी और रेसिपी में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।